Hello everyone, welcome to Pencil Baker and welcome to course. आज इस कोर्स में हम पपेट वाक के बारे में स्टडी करेंगे। पपेट पपेट वाक होता क्या है, इसमें हम जैसे कोई चीज़ कर्व्ड है उसको सीधा कर सकते हैं या ट्विस्ट कर सकते हैं या स्ट्रेट कर सकते हैं। जैसे हमारा कोई इमेज ही है जिसका आप देख सकते हैं सामने आपके इमेज है, एक आदमी जो मोबाइल देख रहा है, उसका नेक कैसे कर्व हुआ हुआ है, इसका पोस्चर कुछ बिगड़ा हुआ हो, तो हम इसको सेट करेंगे। कैसे करेंगे, तो पपेट वाक के साथ हम इसका यूज़ करके इसको हम सेट करेंगे। तो जैसे कोई रस्सी है, हम उसको उसके अंदर कोई कर्ल से पड़े हुए उसका जैसे कुछ उसका शेप बिगड़ा हुआ तो हम उसको स्ट्रेट कर सकते हैं या ट्विस्ट कर सकते हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं पपेट वाक के साथ। सबसे पहले हम इसका सिलेक्शन बना लेते हैं। सिलेक्शन बनाने के लिए हम क्विक सिलेक्शन टूल यूज़ कर लेते हैं यहाँ पर। तो जो भी सिलेक्शन है, या फिर हम यहाँ पर पॉलीगन या मैग्नेटिक पॉलीगन लेसो टूल के साथ हम इसका सिलेक्शन बना लेते हैं। यहाँ पर अभी हम स्टार्ट करते चलते हैं। हम थोड़ा रफ सा यहाँ पर जो है सिलेक्शन बनाते चलते हैं। ऐसे हम सिलेक्शन बना लेंगे रफ सी यहाँ पर, और जितनी भी सिलेक्शन बनानी है आप अपने अकॉर्डिंग, चाहे क्विक सिलेक्शन टूल से बना लें, जो भी आपको अच्छा लगे उसके साथ आप अपनी सिलेक्शन बना सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा रफ सा यूज़ करने लगा हूँ। तो ये हमने सिलेक्शन यहाँ पर क्रिएट कर लिया हुआ। तो अभी हमारा ये बैकग्राउंड इमेज है, इसको कंट्रोल जे कर लेता हूँ। यहाँ पर इसका लेयर मैंने ले लिया और ऊपर वाला लेयर अभी मैं विजिबल कर लेता हूँ, इनविजिबल कर लेता हूँ, और नीचे वाले लेयर पर रख कर और मैं कंट्रोल क्लिक कर दूंगा इस लेयर पर, और मेरा सिलेक्शन जो है यहाँ पर जो मैंने सिलेक्शन बनाया वो हमारा इस लेयर पर क्लिक किया तो ये हमारा अभी सिलेक्शन इसका शो करने लग पड़ा है। तो अभी हम क्या करते हैं, ये अभी हम कंट्रोल क्लिक से मैंने सिलेक्शन बना लिया, ऊपर वाला लेयर मैंने जो है यहाँ से हाइड कर लिया है और नीचे वाले लेयर पर क्लिक करके बैकग्राउंड पर इस पिक्चर में, इस पिक्चर पर मैंने कंट्रोल के साथ क्लिक किया तो ये सिलेक्शन हमारी जो नीचे वाली लेयर की थी यहाँ पर शो करने लग पड़ी। ये सिलेक्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर बन गई हुई है। अभी मैं कर, क्या करूँगा, यहाँ पर सिलेक्ट मॉडिफाई ऑप्शन के साथ यहाँ पर चलते हैं सिलेक्ट मॉडिफाई के अंदर और एक्सपेंड कर दूंगा और यहाँ पर मैं फाइव ले लेता हूँ एक्सपेंड पिक्सल। तो ये क्या होगा, जो मेरी यहाँ पर सिलेक्शन बनी हुई थोड़ी थोड़ी ये और बाहर को हो जाएगी। और ये देखिए अभी ये थोड़ा थोड़ा बाहर को चले गया, एक्सपेंड कर दिया उसने सभी एरिया को। तो ये एक्सपेंड कर दिया है। अभी क्या करते हैं हम, अभी शिफ्ट बैक स्पेस के साथ हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। शिफ्ट बैक स्पेस के साथ यहाँ पर अभी बैकग्राउंड लेयर पर क्लिक करके शिफ्ट बैक स्पेस के साथ फिल का ऑप्शन हमारा ओपन हो गया है। यहाँ पर कंटेंट अवेयर है, इसको मैं ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद देखिए इससे हमारा इमेज जो है यहाँ पर निचली लेयर का यहाँ से गायब हो चुका हुआ है। अभी हम इस लेयर को ओपन कर लेते हैं, ये लेयर हमारा यहाँ पर आ चुका हुआ है। तो अभी हम क्या करते हैं, ये इसका नेक जो है यहाँ पर मुड़ा हुआ है, अभी हम इसको सेट करते हैं। इसको मैं थोड़ा सा छो, छोटा ही कर लेते हैं यहाँ पर। अभी हम चलेंगे एडिट के अंदर और यहाँ पर है पपेट वाप। ये देखिए पपेट वाप जो है इसने सारा इसके ऊपर यहाँ पर अपना जो है ग्रिड सा बना लिया यहाँ पर। अभी क्या है, यहाँ पर ये पिन देख रहे हैं आप, यहाँ पर ब्लैक कर्सर का पिन है, तो जहाँ पर भी आप पिन लगाएंगे अभी हम इसको मूव कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐसे इसको हम मूव कर सकते हैं। तो पिन लगाया हमने यहाँ पर, तो अभी जहाँ पर और पिन लगाना चाहते हैं वहाँ पर आप पिन लगाकर इसको हम मूव कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर अगेन पपेट वाप में चलते हैं यहाँ पर। तो ये हमने यहाँ पर एक पिन यहाँ पर लगा दिया और एक पिन यहाँ पर लगा दिया और एक यहाँ पर हम उसके नेक के पास लगा देते हैं। और इसको यहाँ पर पहले हम ऐसे करते हैं, यहाँ पर ओके कर लेते हैं इसको। देन हम ये लेयर पर चलते हैं और पपेट वैप पपेट वैप पर क्लिक करते हैं। देन यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए उसने उसका अभी जो है सीधा कर दिया उसका एंगल। अगर आप एक और रख लें, अभी भी नेक थोड़ा सा उसका मुड़ा हुआ है, इसके हेड पर भी एक और लगा दें तो ये देखिए अभी हमने इसका सर जो है, चाहे आप ऐसे कर लें चाहे आप, तो हम इसका यहाँ पर ऐसे यहाँ पर कर सकते हैं। तो जहाँ जहाँ पर आप पिन लगाएंगे, जैसे मैंने दो पिन यहाँ पर लगाए हैं तो ये यहाँ पर स्टेबल रहेगा और ऊपर मैंने नेक पर लगा दिया और उसको हेड पर भी लगा दिया और हेड से यहाँ पर उसको पीछे खींच लिया, तो ये हमारा पपेट वाप जो है उसने आप देख सकते हैं कैसे ट्विस्ट हुई चीज़ को सीधा कर दिया। तो आप अपने अकॉर्डिंग भी जो है अपनी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो आपने देखा, हम एक बार फिर स्टार्ट करके देख लेते हैं पपेट वार्प के। अभी हमारा भी ये एंगल मुड़ा हुआ, मैंने ये क्या किया, ये लेयर को सिलेक्ट करना है हमने, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमने ये एडिट पर जाना है, ओके कर लेते हैं, यहाँ पर क्लिक कर लिया और एडिट पर जाना है, then puppet warp, puppet warp यहाँ पर आ गया है। यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर और यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखिए ऐसे आप इसको मूव कर सकते हैं, आप चाहे ऐसे इसको पीछे भी कर सकते हैं। तो ठीक है, तो ये था हमारा इसको पीछे मूव करने के लिए। तो अगर मैंने यहाँ से नेक ये चीज़ को सीधा करना है, एक पॉइंट यहाँ पर लगाता हूँ और एक पॉइंट यहाँ पर लगाता हूँ। ये देखिए मैंने इसको सीधा कर दिया, इसका नेक अभी उसने काफ़ी हद तक इसको इम्प्रूव कर दिया है। आप देखिए यहाँ पर, तो ये आप चाहे तो और इसको पीछे थोड़ा खींच सकते हैं और ओके कर दें तो ये देखिए उसने काफ़ी हद तक इसकी जो है चेंजिंग कर दी है। ये देखिए अभी उसने एकदम उसका जो पहले उसका जो इमेज था वो काफ़ी मुड़ा हुआ था, उसका ट्विस्ट था, तो लेकिन अभी हमारा ये इसने स्ट्रेट कर दिया इस चीज़ के साथ। तो अभी हम यही ऑप्शन एक रोप के साथ करके देखेंगे। तो चलिए आइए मूव करते हैं रोप के साथ कैसे वर्क करना है। तो यहाँ पर मैंने एक इमेज ओपन कर लिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसका लेयर भी बैकग्राउंड है, लेयर पर लिया हुआ है, बैकग्राउंड इमेज नहीं है क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है। तो ये मैंने गूगल से डाउनलोड किया हुआ इसको। तो यहाँ पर भी हम एडिट में जाकर पपेट वार्प पे ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारी उसने यहाँ पर सिलेक्शन बना ली हुई है। तो यहाँ पर अभी मैं एक क्लिक यहाँ, ये अभी देख सकते हैं आप सीधी की सीधी रोप है, रस्सी है ये। तो अभी आप देखें इसके ऊपर मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, तो आप अभी आप देखिए हम कैसे इसको मूव कर रहे हैं। तो एक यहाँ पर भी क्लिक कर लेता हूँ, तो यहाँ पर आप चाहे आप चाहे ऐसे इसको देखिए, यही रस्सी मैंने कैसे बेहतरीन ढंग से यहाँ पर इसको मैंने मूव कर लिया हुआ। आप चाहे तो इसको कैसे हम अपने अकॉर्डिंग इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो आप चाहे इसकी मूवमेंट भी बना लें तो तब भी ये आपको काफ़ी हद तक इसका फ़ायदा रहेगा। ये अभी देखिए जैसे मैंने फिर स्ट्रेट कर दिया, अंडू करके अगेन यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं दो तीन, और यहाँ पर इसको मूव कर लेते हैं और यहाँ से इसको मूव कर लेते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर इसको ऐसे चाहे मूव कर लें। तो ये आप चाहें इसका हमने अपने अकॉर्डिंग थोड़ी सी आप सिलेक्शन का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आप अपने अकॉर्डिंग उसकी सिलेक्शन कर सकते हैं। तो मैंने काफ़ी इसकी हद तक इसकी बढ़िया सिलेक्शन करके इसको यूज़ कर लिया है, इसको ट्विस्ट कर लिया। तो आप चाहें इसको अपने अकॉर्डिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
ये देखिए, ये मैंने ऐसे इसका यूज़ करके ऐसे हम इसको ट्विस्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आप फ़ोटोशॉप के अंदर किसी भी इमेज के साथ जो है करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन आप उसका फ़नी ना बनाएं तो बेटर रहेगा। करेक्शन के साथ ये होगा कि आपका वर्क भी आपको पता चलेगा कि हम कैसे इसके साथ वर्क कर रहे हैं। अगर आप फ़नी सा यहाँ पर वर्क करेंगे तो फिर उसमें आपका प्रैक्टिकल वर्क भी ख़राब होगा, तो आप बेटर रहेगा आप अपनी ऑप्शंस को सही ढंग से यूज़ करें तो वो बेटर रहेगा। तो ये था हमारा आज का puppet wrap. Thank you guys.